नमस्कार दोस्तों, मैं mahendra liler anvira education YouTube channel पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं। दोस्तों आज अपन पढ़ रहे हैं rajasthan history के अंतर्गत जो महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण किसान आंदोलन हुए थे अपने आधुनिक rajasthan history के अंतर्गत आते हैं, तो उन किसान आंदोलनों को अपन पढ़ रहे हैं, जिसके अंतर्गत अपन ने सबसे बड़ा आंदोलन जो था वह आंदोलन अपन ने पढ़ लिया है, यानी बिजोलिया किसान आंदोलन, जो विश्व में सबसे बड़ा और अहिंसक आंदोलन माना जाने वाला आंदोलन। आज अपन जो आंदोलन पढ़ेंगे वह आंदोलन होगा दोस्तों बेंगु किसान आन्दोलन। कौन सा होगा दोस्तों? बेंगु किसान आन्दोलन। किसान आंदोलन पढ़ेंगे आज अपन। इसके अंदर दोस्तों थोड़ा सा, क्योंकि ये हिंसक आंदोलन रहा है तो थोड़ा सा इसके बारे में अपन जो है थोड़ा सा शेरो शायरी भी जरूरी है। तो कहते हैं बिजोलिया के सॉरी बेंगु किसान आन्दोलन के बारे में कि एक बार आकर देख, एक बार आकर देख कैसा हृदय विदारक मंजर है, पसलियों से लग गई है आते, पसलियों से लग गई है आते, अभी तो बंजर, अभी तो खेत जो है वह बंजर है। पसलियां जो है, पसलियों के आते लपट चुकी है, लेकिन फिर भी अभी खेत जो है बंजर है, हरे भरे नहीं हुए हैं। फिर भी जो है इस बेगू जो ठिकाना है, यहाँ के धाकड़ जाति के जो किसान है बेचारे मर रहे हैं, लेकिन फिर भी यहाँ के जो मेवाड़ राणा जो है और ब्रिटिश रेजिडेंट जो है वह किसी भी प्रकार की समस्या का समाधान करने को तैयार नहीं है। जब तैयार नहीं है तो यह आंदोलन जो है दोस्तों प्रारंभ हो जाता है। आंदोलन क्या हो जाता है? प्रारंभ हो जाता है। और प्रारंभ कब होता है? सन 1921 को जो है ये आंदोलन क्या हो जाता है, शुरू हो जाता है सन 1921 ईस्वी में। जब ये आंदोलन शुरू होता है उससे पहले अगर अपन थोड़ा सा देखें कि क्या वजह है कि ये आंदोलन हो रहा है। हालांकि शायरी के अंतर्गत आपको पता चला हो कि हृदय विदारक मंजर है, पसलियों से लग गई है आते हैं, खेत अभी भी बंजर है। इसके अंदर आपको सारा कुछ इसके कारण समझ में आ जाना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो है बेगार प्रथा जो थी वह बहुत ही क्रूरता से जो है ली जा रही थी। तो इस बेगार प्रथा के कारण, किस प्रथा के कारण दोस्तों? बेगार प्रथा के कारण या इसके विरोध के कारण, बेगार प्रथा के विरोध के कारण ही लोग क्या कर रहे हैं? आंदोलन कर रहे हैं। बेगार प्रथा के विरोध के कारण बेगू किसान आंदोलन जो है शुरू हो रहा है। कब? सन 1921 ईस्वी में। कब हो रहा है दोस्तों? सन 1921 ईस्वी में क्या हो रहा है? अपना किसान आंदोलन शुरू हो रहा है। जैसे अपन ने बिजोलिया के अंदर पढ़ा सर्वाधिक जाति, वो यहाँ पे भी है धाकड़ जाति। बेगू जो है, बेगू ठिकाना वो बिजोलिया का पड़ोसी ठिकाना था। जब बिजोलिया के किसानों को समर्थन मिला, उनको सक्सेस मिली, सफ-, सफलता मिली, तो यहाँ के किसानों ने भी कहा कि भाई हमारे साथ भी क्या हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। अपने यहाँ पे भी कम से कम कितने प्रकार की जो है लाग बाग है, 25 प्रकार की लाग बाग है। तो हमें भी क्या करना चाहिए, आंदोलन करना चाहिए। तो आंदोलन किया गया 1921 ईस्वी में। ये कहाँ से शुरू होता है दोस्तों? तो देखें यहाँ पे 1921 में बेगू ठिकाने के सभी धाकड़ जाति के किसान लोग एकत्रित होते हैं और कहाँ एकत्रित होते हैं? वह होते हैं मैनाल के अंतर्गत। कहाँ होते हैं? मैनाल के अंतर्गत। और मैनाल जो है वह ठीक क्षेत्र कहाँ पे आता है? भीलवाड़ा में। कहाँ आता है दोस्तों? मैनाल आता है आपके भीलवाड़ा में। और मैनाल के जो भैरू कुंड है, मैनाल के भैरू कुंड है, उस भैरू कुंड नामक भैरू कुंड नामक स्थान पर, भैरू कुंड नामक स्थान पर 1921 ईस्वी में ये निर्णय लिया जाता है कि हमें क्या करना चाहिए, आंदोलन प्रारंभ कर देना चाहिए। जब ये यहाँ पे भैरूकुंड नामक स्थान पर सभी किसान लोग एकत्रित होते हैं, अपनी समस्याएं जो है अपने पंचों को बता रहे होते हैं, उसी वक्त मांग देखी गई कि किसानों की मांग क्या-क्या है, किन मांगों को ध्यान में रखते हुए हमें क्या करना है, आंदोलन करना है। तो मांगे मुख्य रूप से देखें दोस्तों, मुख्य मुख्य मांगे पढ़ेंगे अपन। मांगे क्या-क्या थी?
किसानों की मांगे थी, पहली मांग तो ये थी कि फसल का जो कूता है वह नहीं कराया जाएगा। पिछले वीडियो के अंतर्गत मैंने आपको बताया था कि लाटा और कूता व्यवस्था जो थी उसमें कूता क्या होता था। लाटा यानी फसल जो तैयार थी उसमें से उसका हिस्सा बांट लेना सामंत का, वो तो होता है लाटा लाटना। और जो कूता होता है वो क्या होता था, फसल खड़ी होती थी, उस खड़ी फसल से ही अपने हिस्से का जो है फसल को या तो काट दिया जाता था या उसको पकाने के बाद लिया जाता था। तो मांग ये रखी गई बेगू किसानों की कि यहाँ पे जो फसल का जो कूता है, फसल, फसल का कूता है वह कूता नहीं करेगा, सामंत जो है वह नहीं कराएगा, हमारे फसल का कूता नहीं कराया जाए। ये मांग रखी जा रखी गई है किनके द्वारा, बेगू के किसानों के द्वारा। सबसे बड़ी मांग, दूसरी मांग ये रखी गई कि हम किसान आपके आंदोलन में तभी सम्मिलित होंगे जब हमारी ये मांगे जो है आप साथ में रखते हुए आंदोलन करोगे। तो दूसरा रखा गया था कि जो भूमि है उस भूमि का बंदोबस्त हो जाता था, पट्टा कर दिया जाता था किसानों का। तो भूमि का बंदोबस्त होने के बाद जो लगान निर्धारित कर दिया जाता था उसके अंदर किसी प्रकार का कोई हेरफेर नहीं करेगा। कौन? सामंत। भू राजस्व मंत्री जो है वह किसी प्रकार का कोई बदलाव नहीं करेगा, जो तय कर दिया जाएगा केवल वही लिया जाएगा। तो भूमि बंदोबस्त, भूमि बंदोबस्त, भूमि बंदोबस्त के समय में जो लगान, भूमि बंदोबस्त हो जाने के बाद जो लगान निश्चित कर दिया जाता है था, निश्चित कर दिया जाता था वही लिया जाए। क्या किया जाए? वही लिया जाए, उसमें जो है किसी प्रकार का कोई बदलाव न किया जाए। ये यहाँ के किसानों की क्या है दोस्तों, मांग है। क्या है? मांग है। तो ये तीन आप लोग जो है इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको जो है लिखने की समस्या ना हो। ये लिख लीजिए साथ में, स्क्रीनशॉट ले लिया हो आपने। तो अब अपन जो है आगे बढ़ते हैं। आगे ऐसे बढ़ेंगे कि जो प्रारंभ होता है इस आंदोलन का सन 1921 ईस्वी में, और यहाँ पे जो पट्टेदार किसान थे उनकी बैठक भी हो गई भैरवकुंड नामक स्थान पर। तो यहाँ पे निर्णय क्या लिया गया और, और निर्णय लिया गया कि यहाँ ये जो है आंदोलन अपन शुरू कर रहे हैं उसका नेतृत्व कौन करेगा, नेता, मुख्य नेता कौन होगा? तो नेतृत्व करने का जो है क्या लिया जा रहा है, निर्णय लिया जा रहा है। क्या लिया जा रहा है दोस्तों? निर्णय लिया जा रहा है। और सभी पंचों ने मिलकर के निर्णय किया कि जैसे बिजोलिया के अंतर्गत किसानों को सफलता दिलाने का मुख्य योगदान किसका है, विजय सिंह पथिक का है। उसी प्रकार जो है यहाँ के किसानों ने भी कहा कि जो बिजोलिया के अंदर संघर्षशील व्यक्ति है हम उसी को क्या करते हैं, आमंत्रित करते हैं कि यहाँ आइए और हमारे यहाँ के किसानों की समस्या का भी समाधान करवाइए। तो समस्या का समाधान करने के लिए निर्णय लिया गया कि नेता चुनेंगे किसको, विजय सिंह पथिक को। विजय सिंह पथिक को जब न्योता दिया जाता है, आमंत्रण दिया जाता है, तब वे इसको स्वीकार करते हैं। लेकिन ध्यान देना, अपन बात जब नेतृत्व की करेंगे, बात किसकी करेंगे, नेतृत्व की, तो यहाँ पे अपने जो है प्रश्न को ढंग से जो है हल कीजिएगा। निमंत्रण मिला है विजय सिंह पथिक को, लेकिन राजस्थान सेवा संघ के मंत्री रहे हैं राम नारायण चौधरी। कौन है? राम नारायण चौधरी। राम नारायण चौधरी। राम नारायण चौधरी को जो है इनका संबंध बता देता हूं दोस्तों, इनका संबंध है किस डिस्ट्रिक्ट से? सीकर से। कौन से डिस्ट्रिक्ट से? सीकर से जो है इनका संबंध है। तो राम नारायण चौधरी को जो है नेतृत्व देने का भार किसने सौंपा था? विजय सिंह पथिक ने। विजय सिंह पथिक जो है इन्होंने ये भार रामनारायण चौधरी को दे दिया कि आप मेरी जगह जो है, रामनारायण चौधरी को ये कह दिया कि आप मेरी जगह बेगू जाइए और बेंगू जाकर के किसानों की समस्या का समाधान करने का प्रयास कीजिए। तो ध्यान रखें दोस्तों, नेतृत्वकर्ता आपके रामनारायण चौधरी आएंगे प्रारंभ के अंदर, लेकिन बाद की बात की जाए, बाद की बात की जाए तो बाद में जो होंगे वो कौन होंगे नेतृत्वकर्ता? विजय सिंह पथिक। अब आपको जो है इस बेंगु किसान आंदोलन से संबंधित प्रश्न पूछ लिया जाए कि इसके मुख्य मुख्य नेता कौन थे, तो मुख्य मुख्य नेताओं में आपके विजय सिंह पथिक, रामनारायण चौधरी और नाम आता है वही व्यक्ति जिसने पंछीड़ा नामक गीत गा करके बिजोलिया की जनता को जागृत करने का कार्य किया था, वो व्यक्ति है कौन आपके? माणिक्य लाल, माणिक्य लाल वर्मा जी। इन तीनों, ये तीनों व्यक्ति जो है क्या है? मुख्य नेता है। क्या है? नेता है। कौन से किसान आंदोलन के? बेगू किसान आंदोलन के। दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं अपन, और इसके अंदर अपन जो है ये देखेंगे कि यहाँ के ठाकुर कौन है, किस प्रकार से आंदोलन को गति मिलती है, वह देखें यहाँ पे। तो ये हो, हो गया आपका। अब अपन आगे देखते हैं दोस्तों, लगभग दो साल तक जो है प्रारंभ होने के दो साल तक जो है किसानों के द्वारा, यहाँ के किसानों के द्वारा जो है संघर्ष किया गया। जब दो साल हो गए संघर्ष को होते और जब संघर्ष उग्रता का रूप धारण करने लग गया, आक्रामक होने लग गया, तब यहाँ के ठाकुर थे, यहाँ के जो ठाकुर हैं, कहाँ के ठाकुर दोस्तों? बेंगू के ठाकुर। मित्रों यहाँ पे ध्यान दें, ठाकुर है यहाँ पे कौन? अनूप सिंह। ठाकुर कौन है दोस्तों? अनूप सिंह। आ, रावत अनूप सिंह। कौन है दोस्तों? रावत अनूप सिंह। इसने क्या किया, दो सालों के संघर्ष को देखते हुए किसानों के साथ जो है वो किसानों के साथ थोड़ी नरमाई बरतने का कार्य करते हैं यहाँ पे। यानी कि क्या करते हैं, किसानों से ठाकुर रावत सिंह, रावत अनूप सिंह और किसान दोनों के मध्य क्या हो जाता है, समझौता हो जाता है दोस्तों। समझौता कर लेता है अनूप सिंह, क्या कर लेता है, वह समझौता कर लेता है। कितने साल बाद? तो दो साल बाद क्या करता है, वह समझौता कर लेता है। ये समझौता जब पता चलता है मेवाड़ के राणा को, तो मेवाड़ के शासक कौन-कौन, ध्यान दें दोस्तों, यहाँ पे बहुत ही इंटरेस्टिंग बात होगी आपके लिए। मेवाड़, मेवाड़ का शासक और ब्रिटिश रेजिडेंट, ब्रिटिश रेजिडेंट जो है, इन दोनों ने क्या कहा कि ये समझौता कोई मायने नहीं रखता है, क्योंकि ये समझौता किसके द्वारा नहीं किया गया, मेवाड़ के शासक के द्वारा ये समझौता नहीं हुआ है, इसलिए ये समझौता जो है इनकी तरफ से मेवाड़ के शासक और ब्रिटिश रेजिडेंट की जो है <clears throat> इन दोनों के कहने पर इस समझौते को नाम दिया गया। क्या नाम दिया? तो देखें दोस्तों, नाम दिया गया आपके बोलसेविक समझौता। ये समझौता कोई काम का नहीं है, ये कहते हैं इन दोनों के द्वारा, और नाम दिया गया क्या? बोलसेविक बोल्शेविक समझौता। अपन जब वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ेंगे दोस्तों, वर्ल्ड हिस्ट्री जब पढ़ेंगे अपन, उस वर्ल्ड हिस्ट्री के अंतर्गत मैं आपको बताऊंगा कि बोल्शेविक क्रांति जो है क्या थी, बोल्शेविक शब्द की उत्पत्ति कैसे हुई, क्या इसका अर्थ है। तो इसको समझौते को नाम दिया गया क्या, बोल्शेविक समझौता। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, बोल्शेविक समझौता किस किसान आंदोलन से संबंधित है? तो वह किस आंदोलन से संबंधित है? आपके बेंगु किसान आन्दोलन से संबंधित है। तो इसको नाम दे दिया जाता है इन दोनों के द्वारा क्या, बोल्शेविक समझौता। <clears throat> नाम देने के बाद क्या किया जाता है, क्योंकि मेवाड़ के शासक और रेजिडेंट की बात न मानने के कारण ठाकुर अनूप सिंह को क्या कर दिया गया, बेगू ठिकाने से इसको हटा दिया गया और इसको उदयपुर की कारावास जेल के कारावास के अंतर्गत क्या कर दिया गया, शिफ्ट कर दिया गया। यानी कि इसको क्या कर दिया, ठिकाने ठाकुर की जगह से जो है क्या कर दिया, हटाया गया है इसको। किसको, रावत अनूप सिंह को, क्योंकि किसानों के सामने झुक गए थे और इसी कारण जो है इनको क्या कर दिया गया, हटा दिया गया। जब हटा दिया जाएगा तो जागीर पर किसी ना किसी व्यक्ति के द्वारा तो राज करना जरूरी था, कोई ना कोई तो जो है शासक का प्रतिनिधित्व होना जरूरी था। तो उस समय क्या किया गया कि ये जो जागीर थी, ये जो ठिकाना था, इस ठिकाने को, इस ठिकाने पर क्या, ठिकाने को क्या किया गया, ठिकाने को क्या किया गया, मन शर्मात कर दिया गया। क्या कर दिया गया दोस्तों, शब्द ध्यान रखना, मन शर्मात। ठिकाने को, ठिकाने को मन शर्मात कर दिया गया। मन शर्मात क्या होता है, ध्यान दें दोस्तों, यहाँ पे मन शर्मात क्या है, तो मन शर्मात क्या था, यहाँ पे देखें आप, जो ठिकाना होता है, ठिकाने पर ठिकानेदार की जगह, ठिकाने पर, ठिकाने पर ठिकानेदार की जगह नियुक्त जो कर्मचारी होता है, उस कर्मचारी द्वारा राज करना क्या कहलाता है, मन शर्मात कहलाता है। कि ठिकाने पर ठिकानेदार की जगह, ठिकानेदार की जगह नियुक्त कर्मचारी राज करे तो उसको क्या किया जाता है, क्या कहा जाता है, मन शर्मात कहा जाता है। ठिकाने पर ठिकाने की जगह नियुक्त कर्मचारी राज करे तो उसको क्या कर दिया, कह दिया जाता है, मनसरमात कह दिया जाता है। दोस्तों ध्यान दें, यहाँ पे जो है अब इसको हटा दिया किसने, मेवाड़ के शासक और रेजिडेंट ने। तो अब यहाँ पे नियुक्त किसको किया गया, ध्यान देना, बेगू किसान आंदोलन प्रारंभ होते वक्त तो ठाकुर ये था, लेकिन बाद में जो है यहाँ का कर्मचारी कौन था, तो यहाँ पे एक बहुत ही क्रूर व्यक्ति आया जिसका नाम था लाला अमृतलाल। क्या नाम था? लाला अमृतलाल। उसको क्या कर दिया गया, मनसरमात कर दिया गया। किसको? लाला अमृतलाल। लाला अमृतलाल को क्या कर दिया गया, यहाँ पे कर्मचारी नियुक्त कर दिया गया। क्या कर दिया गया दोस्तों? कर्मचारी नियुक्त कर दिया गया है। तो ये है यहाँ की कहानी की शुरुआत। अब यहीं से जो है अपना टॉपिक थोड़ा सा और डीपली लेकर के चलेंगे। तो दोस्तों अब देखते हैं कि ये जो नए ठिकानेदार बनते हैं, यानी कि जो कर्मचारी नियुक्त किए जाते हैं, उनके द्वारा जो है किस प्रकार से बेंगू के अंतर्गत अत्याचार किए जा रहे हैं किसानों ऊपर। किसानों के ऊपर जो ये अत्याचार करेंगे तो किसान बेचारे क्या करते हैं, शिकायत कर सकते हैं। किसानों को उस समय इतना ही अधिकार है, वो क्या कर सकते हैं, केवल शिकायत कर सकते हैं, और वो भी किन से, मेवाड़ के महाराणा से। मेवाड़ के राणा से क्या कर सकते हैं, वह शिकायत कर सकते हैं। जब किसान बेचारे शिकायत करते हैं तो उस शिकायत के लिए क्या करते हैं, मेवाड़ के जो शासक होते हैं, शिकायत जब की जाती है किसानों के द्वारा तो मेवाड़ का जो शासक होता है, मेवाड़ का शासक वह क्या करता है, एक जांच कमेटी बैठाता है। शासक क्या करता है, जांच कमेटी बैठाता है, नियुक्त करता है। और किसको करता है, वह जो है एक अंग्रेज अधिकारी को नियुक्त करता है। और वह अंग्रेज अधिकारी कौन है, ट्रेंच नामक अंग्रेज अधिकारी है। उसकी अध्यक्षता में एक समिति नियुक्त की जाती है, एक आयोग गठित किया जाता है। इसीलिए वह इतिहास के अंतर्गत किस नाम से प्रसिद्ध हो जाता है, ट्रेंच आयोग नाम से जो है वह प्रसिद्ध होता है। इम्पोर्टेंट है दोस्तों, यहाँ पे क्या करें, आप अपनी नोटबुक के अंतर्गत इसको ज़रूर लिख देना है।
ट्रेंच आयोग का संबंध किस आंदोलन से है? तो ट्रेंच आयोग का संबंध जो है वो बेंगू किसान आंदोलन से संबंधित है। ट्रेंच आयोग का क्या कार्य था, देखें यहाँ पे कि बेंगू के किसानों ने जब शिकायत की तो नियुक्त किया ट्रेंच को। तो ट्रेंच की जो कमेटी थी उसके द्वारा जांच की गई। जब जांच की गई तो किसानों को लगा कि ये ट्रेंच जो अधिकारी है वह किसानों के विरोधी स्वभाव का है, इसलिए क्या होता है कि उन्नीस सौ तेईस, सॉरी, तेईस जुलाई, तेरह जुलाई उन्नीस सौ तेईस, तेरह जुलाई उन्नीस सौ तेईस ईस्वी को क्या किया जाता है, गोविंदपुरा नामक गांव के अंतर्गत, कहाँ पे ध्यान दे दोस्तों, गोविंदपुरा नामक गांव के अंतर्गत सारे जो पट्टेदार किसान थे वो एकत्रित होते हैं और विचार विमर्श करते हैं। क्या करते हैं दोस्तों, विचार विमर्श करते हैं कि ये ट्रेंच आयोग जो निर्णय ले रहा है वह क्या उचित रहेगा या नहीं। तो जब ये क्या कर रहे हैं, ट्रेंच आयोग पर विचार विमर्श के लिए क्या होते हैं, एकत्रित होते हैं, तो उस समय बहुत ही शर्मनाक घटना घटित होती है। विचार विमर्श करने के लिए जब ये एकत्रित होते हैं तो बहुत ही दुर्भाग्य घटना जो है घटित होती है, दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटित होती है। और वह घटना क्या घटित होती है कि इस गांव के अंतर्गत आता है ट्रेंच। कौन आता है? ट्रेंच जो है सशस्त्र सैनिकों के साथ आता है और यहाँ आकर के इन किसानों पर क्या कर देता है, वह गोलियां चलवा देता है। क्या करता है दोस्तों, गोलियां चलवा देता है। है शर्मनाक घटना की नहीं? गोविंदपुरा गांव के अंदर आकर उसने जब गोलियां चलवा दी तो यहाँ पे दो मुख्य व्यक्ति मारे जाते हैं और वह दो मुख्य व्यक्ति है रूपाजी धाकड़ और कृपाजी धाकड़। कौन कौन है? रूपाजी धाकड़, रूपाजी और कृपाजी। कई बार प्रश्न पूछे गए हैं दोस्तों, रूपाजी और कृपाजी नामक व्यक्तियों का संबंध किन से है? तो आपके बेंगु किसान आंदोलन से है। तो रूपाजी और कृपाजी दोनों क्या हो जाते हैं, शहीद हो जाते हैं, गोलियों से शहीद हो जाते हैं। दोस्तों कहना चाहूँगा मैं आपको यहाँ पे कि मत मारो गोलियों से मुझे, मत मारो गोलियों से मुझे, मैं पहले से एक दुखी इंसान हूँ।
मेरी मौत की वजह यही है कि मैं पेशे से एक किसान हूँ। क्या हूँ दोस्तों? पेशे से एक किसान हूँ। मेरा जो कार्य है वो किसान का कार्य है, इसलिए आप मुझे क्या कर रहे हो, गोलियों से उड़ा रहे हो, गोलियां मेरे ऊपर चलवा रहे हो। तो इस प्रकार की घटना घटित होती है अपने कहाँ पे, बेंगु किसान आन्दोलन के अंतर्गत। जब ये घटना घटित होती है तो घटना जो है पूरे की पूरे सारे समाचार पत्रों में छा जाती है, यानी कि यह आंदोलन जो है लोकप्रिय हो जाता है। और लोकप्रिय करने में सबसे महत्वपूर्ण अखबार पूछा जाए तो उस समय आप अखबार का नाम याद जरूर रखें, और वह अखबार है नवीन राजस्थान। क्या नाम है दोस्तों? नवीन राजस्थान नामक अखबार था, और इसी अखबार के अंतर्गत ये जो है आंदोलन फेमस हो जाता है। क्या हो जाता है? लोकप्रिय हो जाता है। इस घटना की सभी समाचार पत्र क्या करते हैं? घोर निंदा करते हैं। समाचार पत्र जो है घोर निंदा करते हैं इस घटना की। जब इस प्रकार की घटनाएं घटित होती है तो निंदाएं जरूर होती है। निंदा होने के बाद भी जो है ट्रेंच चुप नहीं बैठने वाला। इसको क्या मतलब भारतीयों से? तो ये क्या करता है, बेंगू जाता है और अपने जो लगान वसूल करने वाले लठेदार थे उनको साथ लेकर के जाता है लगान वसूल करने के लिए। कहाँ पे? बेंगू के अंतर्गत। तो वहाँ पे क्या होते हैं कि जो किसान होते हैं वो लाठियाँ लेकर के तैयार बैठे हैं कि केवल आपके पास जो है आप केवल गोलियां चला सकते हो, तो हमारे पास जो शस्त्र है वो लाठी है, हम वो लाठियां से आपका स्वागत करेंगे। तो जब ये ट्रेंच जाता है तो उस समय जो है वहाँ के किसान लाठियों से उन पर हमला कर देते हैं। आंदोलन हिंसक हो जाता है। क्या हो जाता है दोस्तों? आंदोलन हिंसक हो जाता है। और इस हिंसक हो जाने के कारण पथिक जी स्वयं जो है बेंगू आते हैं और बेंगू आकर के इस किसान आंदोलन का जो है नेतृत्व करते हैं, इस किसान आंदोलन की बागडोर को संभालते हैं। जैसे ही बागडोर संभालते हैं कौन? विजय सिंह पथिक। विजय सिंह पथिक जब इस किसान आंदोलन की बागडोर संभालते हैं तो इनको अच्छा सा तोहफा देता है। कौन? मेवाड़ का शासक। और जो नियुक्त किया गया कर्मचारी था लाला अमृतलाल, इन दोनों की सिफारिश पर विजय सिंह पथिक को क्या कर दिया जाता है? गिरफ्तार कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है दोस्तों? गिरफ्तार कर दिया जाता है। कब कर दिया जाता है? 10 सितंबर, 10 सितंबर सन 1923 ईस्वी को पथिक जी को क्या कर लिया गया? गिरफ्तार कर लिया गया। कारण दोस्तों आपको पता ही होगा, क्योंकि बिजोलिया पढ़ाते वक्त मैंने कहा था कि पथिक जी को क्या किया था, देश निकाला दिया था, लेकिन ये जो है मारवा मेवाड़ की सीमा के अंतर्गत बेंगू नामक स्थान पर आ जाते हैं, इसलिए इन पर राजद्रोह का मुकदमा चलाते हुए इनको गिरफ्तार कर लिया जाता है। तो फिर से जो है विजय सिंह जी पथिक तो अब नेतृत्व करने वाले रहे नहीं, क्योंकि उनको तो जेल में डाल दिया, तो उनकी जगह फिर से आ गए हैं कौन? नेतृत्वकर्ता राम नारायण चौधरी। नेतृत्वकर्ता कौन आ गए हैं आपके? राम नारायण चौधरी जी जो है क्या करेंगे अब इसका नेतृत्व करेंगे, राम नारायण चौधरी। और इसी समय, और इसी समय जो है इनके सहयोगी कौन रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे ध्यान रखना उस व्यक्ति का, राम नारायण चौधरी। और सहयोगी हैं उनके कौन? माणिक्य लाल, माणिक्य, माणिक्य लाल वर्मा, माणिक्य लाल वर्मा। ये जो है इनके सहयोगी रहे हैं और इनके द्वारा भी इनका सहयोग करके बिजोल बेंगु किसान आंदोलन को समर्थन दिया गया, उसको और अधिक गति प्रदान की गई इनके द्वारा। ध्यान दें दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है कि अखिल भारतीय स्तर पर इसके प्रचार से, किसके प्रचार से? बेंगु किसान आंदोलन के प्रचार से। और प्रचार किन में हो रहा है? अखबारों के अंतर्गत हो रहा है। किन के अंतर्गत हो रहा है दोस्तों? अखबारों के माध्यम से। तो अखबारों के माध्यम से जब प्रचार होना शुरू हो जाता है अखिल भारतीय स्तर पर, तो यहाँ पे मेवाड़ के शासक और मेवाड़ के शासक और यहाँ के जो नियुक्त कर्मचारी लाला अमृतलाल डर जाते हैं, घबरा जाते हैं और क्या करते हैं, किसानों के साथ समझौता करते हैं। किसानों के साथ क्या होता है? समझौता होता है। अब किसके द्वारा होता है? मेवाड़ के शासक के द्वारा होता है। जब ये समझौता हो जाता है और किसानों की मांगों को मान लिया जाता है, मांगे क्या-क्या थी मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही आपको बता दिया था, अपनी क्लास की शुरुआत में ही मैंने बता दिया था कि मांगे क्या थी। तो मांगों को क्या कर लिया जाता है, किसानों की मांगों को मान लिया जाता है।
तो दोस्तों यहाँ पे ध्यान रखें, ये किसान आंदोलन असफल है कि सफल है? मांगे मान ली गई किसानों की, तो ये आंदोलन क्या हो जाता है? सफल हो जाता है। और अंत में मैं ये आपसे कहना चाहूँगा कि ये आंदोलन जो है वह 1925 ईस्वी में, कब दोस्तों? 1925 ईस्वी के अंतर्गत यह आंदोलन समाप्त हो जाता है। यह आंदोलन क्या हो जाता है? समाप्त हो जाता है। ध्यान दें दोस्तों, इस किसान आंदोलन के अंतर्गत जो जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो मैंने सारे के सारे आपके सामने रख दिए, लेकिन इनके अलावा भी आपकी कोई समस्या हो तो आप कमेंट बॉक्स के अंतर्गत इसको ज़रूर दें ताकि मैं आपकी समस्या का समाधान कर सकूं। अगर नए व्यूअर्स हैं तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और जो सामने आने वाला बेल आइकन है उसको ज़रूर दबाएं ताकि हमारे वीडियो या हमारे anvira education YouTube चैनल के माध्यम से आपको अपडेट मिलती रहे। अब अपन आगे और आंदोलन, आने वाले आंदोलन लेंगे वो नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत। धन्यवाद।